Friends, good morning and welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN। आज के हम इस वीडियो में 68th BPSC prelims के उन प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जिन पर आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात है कि कल BPSC ने देर रात प्रोविजनल आंसर की 68th BPSC prelims की जारी कर दी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सेट डी में डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ। क्वेश्चन है कि which of the following river valleys is rich in coal reserve in India. आयोग ने इसका आंसर दिया है more than one of the above. Term use किया है rich in coal reserve in India. अब आपको पता है कि दामोदर वैली कॉरपोरेशन यानी दामोदर रिवर वैली और महानदी रिवर वैली, ये दोनों में कोल के भंडार मिलते हैं, ठीक है, कोल फील्ड मिलते हैं। लेकिन जो सबसे रिच है वो है दामोदर रिवर वैली। इस बात को आयोग ने भी अपने एक्सप्लेनेशन में एक्सेप्ट किया है। 75 the correct answer is option number option D, DVC has rich coal reserve but so have others. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया, लेकिन चूंकि रिच टर्म यूज किया गया है इसलिए इसका आंसर अगर आपको लगता है ए हो सकता है तो आप इस पर ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न है जिस पर आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं वह है कि निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2022 में यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में जोड़ा गया है। आयोग ने इसका आंसर ई माना है। आयोग का लॉजिक है कि the correct answer is option E, observatory Langat Singh college was not included in UNESCO list, it was a fake news duly clarified later. तो इस भी प्रश्न को आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं कि इस प्रश्न को डिलीट कर दिया जाएगा, सॉरी डिलीट कर दिया जाए। ई ऑप्शन देने का कोई लॉजिक नहीं बनता है क्योंकि अगस्त की एक रेफरेंस न्यूज़ दी गई है हिंदुस्तान टाइम्स की, जिसमें क्लेरिफाई किया गया है कि इसे शामिल नहीं किया गया है। तो जब क्लेरिफाई अगस्त में ही कर दिया गया था कि इसे शामिल नहीं किया गया है तो फिर इस तरीके के क्वेश्चन पूछने का और फिर वही ऑप्शन देने का लंगट सिंह कॉलेज ये लॉजिक नहीं बनता है, इसलिए इस पर भी आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न है जिस पर आप ऑब्जेक्शन उठा सकते हैं वह है कि 28 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा गंगा जल आपूर्ति योजना का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? लखीसराय, राजगीर, बोधगया, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आयोग की लॉजिक को देख लेते हैं।
आयोग ने कहा the correct answer is option C. Shri Nitish Kumar inaugurated Ganga Jal Apurti Yojana at Rajgir on twenty seventh November and at Bodh Gaya at twenty eighth November. The question refer to twenty eighth November twenty twenty two only, hence Bodh Gaya is correct answer. ये आयोग की रीजनिंग है। पहले तो इस तरीके के प्रश्न 28 और 27 नवंबर इतने सटा कर और फिर दो ऑप्शन आप देते हैं। एक योजना मान लो कि 10 जगह शुरू होती है तो 10 जगह कब कब उद्घाटन हुए ये मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है कि शुरुआत किस स्थान से हुई, तो उस हिसाब से इस प्रश्न पर भी आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं कि इस प्रश्न को भी डिलीट कर दिया जाए। अगला जो प्रश्न है, which of the following were goals of the five year plans. आयोग ने इसका आंसर दिया है E, none of the above. इसकी रीजनिंग को देख लेते हैं पहले। रीजनिंग है कि the correct answer is option E, all the statement are correct but none of the option is correct. पहली बात तो इसे आप स्टेटमेंट नहीं कर सकते, ठीक है, सीधा सीधा ये पूछा है गोल क्या है, ठीक है, यानी कूट बेस्ड प्रश्न है। ग्रोथ बिल्कुल गोल था, मॉडर्नाइजेशन बिल्कुल गोल था, सेल्फ रियलाइजेशन बिल्कुल गोल था। लिटरेचर कहीं डायरेक्टली नहीं मिलता है। मैं एनसीईआरटी की सोर्स, सोर्स आपको दिखला दे रहा हूँ। ये एनसीईआरटी की बुक की पीडीएफ है, इसमें आप देख सकते हैं the goals of five year plans. Let us know, sorry, let us now learn about the goals of planning in some details. अब देखिए गोल क्या है, ग्रोथ है, ग्रोथ के बाद क्या है, मॉडर्नाइजेशन है, बिल्कुल सही है। इसके बाद क्या है, सेल्फ रिलायंस है। और फोर्थ गोल क्या है, इक्विटी है, ना कि लिटरेचर है, ठीक है। यानी कि आप इसको सोर्स के रूप में यूज कर सकते हैं। Chapter 2 Indian economy 1950 to 1990। अगला जो प्रश्न है, with reference to the consumer dispute redressal at the district level in India, which one of the following statement is not correct. इसमें से जो तीनों ही स्टेटमेंट दिए गए हैं वो करेक्ट है। तीसरा जो स्टेटमेंट है उसके रिगार्डिंग आयोग ने लॉजिक दिया है कि पहले ये लिमिट 1 करोड़ थी, लेकिन 2021 दिसंबर में इसे घटाकर 50 लाख कर दिया गया है। और जो स्टेट लेवल का होता है वो 50 लाख से 2 करोड़, और जो नेशनल होता है वो 2 करोड़ से ऊपर का उसकी लिमिट होती है।
लेकिन जो आयोग ने इसके रेफरेंस में लिंक दिया है वो लिंक ओपन नहीं हो रहा है। जब आप उस लिंक पर जाएंगे तो लिखेगा कि पेज डज नॉट फाउंड। लेकिन मैंने अपने स्तर पर चेक किया तो पीआईबी पर आप जाके जब चेक करेंगे तो दिसंबर 2021 की पीडीएफ आपको मिलेगी जिसमें मेंशन किया गया है नए वाले लिमिट्स को। तो उस हिसाब से तीनों ही स्टेटमेंट सही है और आयोग ने इसका आंसर ई माना है। तो कुछ लोगों ने एक क्वेश्चन को हमारे लिए पास भेजा था कि इस पर भी सर ऑब्जेक्शन रेज किया जा सकता है, लेकिन अब मुझे लगता है कि चूंकि पीआईबी पे चीज़ें उपलब्ध हैं इसलिए इसे आप छोड़ सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिसके फ्रेमिंग को लेकर इशू है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी और ई और फिर इस तरीके के कोड दिए गए हैं। तो ऐसी स्थिति में बच्चों के पास एक प्रश्न जो है वो जीएस का ना बनकर कंप्रहेंशन का बन जाता है, लॉजिकल एनालिटिक का बन जाता है कि आप किस तरीके से कौन से ऑप्शन को सही मानते हो। तो इस पर भी आप एक समग्रता में एक ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं कि इस तरीके के जो प्रश्न हैं वो कम से कम आगे से BPSC न पूछे। तो ये थे कुछ प्रश्नों की सूची जिस पर आप ऑब्जेक्शन दर्ज करा सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको किसी प्रश्न पर ऑब्जेक्शन दर्ज कराना हो तो रियल रिलायबल सोर्सेज यानी कि एनसीईआरटी की वो सोर्स हो, अब मिनिस्ट्री ने भी चूंकि वेबसाइट को कोट किया है तो आप भी वेबसाइट को कोट कर सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या किसी मिनिस्ट्री को या बिहार सरकार के भी किसी डिपार्टमेंट के रिपोर्ट को कोट कर सकते हैं। धन्यवाद।